राजनीति में सब कुछ संभव है।
अच्छा।
ये बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि राजनीति में सब कुछ संभव है।
क्योंकि बीजेपी में यानी कि पैरासूट से उतार दिए जाते हैं, जो पार्टी में नहीं भी होते हैं वो भी पैरासूट से एट ए टाइम बदल के पैरासूट से उतार दिए जाते हैं, तो भारी आते हैं।
बीजेपी नहीं, पार्टी तो और भी है, नेशनल पार्टी है, एक बीजेपी बीजेपी पार्टी नहीं है हिंदुस्तान में।
अच्छा अच्छा अच्छा। मैं मैं ले दूं नाम उसका?
हिंदुस्तान में बीजेपी बीजेपी पार्टी नहीं है, पार्टियां कांग्रेस भी है, पार्टियां बहुजन समाज पार्टी भी है, जो राष्ट्रीय लेवल की पार्टियां हैं, तो वो मौके पे थोड़ा देख लिया जाएगा।
कांग्रेस का। अच्छा अच्छा अच्छा।
लेकिन जनता जो है वो अब की बार किसी पार्टी पे ज़्यादा विश्वास नहीं करेगी, वो काम करने वाले व्यक्ति को, व्यक्तित्व को देखेगी कि ये व्यक्ति कैसा रहा है, हमारे शहर की सेवा कर सकता है कि नहीं कर सकता।
हाँ। नमस्कार, मैं राजीव बंसल, हांसी की आवाज़ से आप देख रहे हैं हांसी की आवाज़। नमस्कार दोस्तों, मेरे मेहरबान दोस्तों, मेरे मित्रों, हम अक्सर मीडिया के माध्यम से ऐसी पर्सनालिटीज से मिलवाते रहते हैं जिनका किसी ना किसी क्षेत्र में बड़ा योगदान रहता है। और करंट मुद्दा है कि हांसी के अंदर, हरियाणा के अंदर नगर परिषद के, यानी हांसी पर्टिकुलर की बात करें तो नगर परिषद का कार्यकाल समाप्ति की ओर है, काउंटडाउन शुरू हो गया है और चेयरमैन का सीधा चुनाव होना है। ऐसे में चेयरमैन के दावेदारी और ताल ठोकने वाले कई व्यक्तित्व हमारे पास आते रहते हैं। आज हम एक ऐसे व्यक्तित्व से मिलवाते हैं जिन्होंने तीन बार नगर परिषद में लगातार हैट्रिक लगाई है नगर परिषद के म्युनिसिपल काउंसलर होकर, और पिछले दिनों इन्होंने विधायक का चुनाव भी लड़ा था। हम मिलवाते हैं ऐसी पर्सनालिटी से। आप हैं हरिराम सैनी जी, चेहरे मोहरे से बड़े खूबसूरत हैं और खूबसूरत भास्कर देवता की ये किरणें आ रही हैं इनके चेहरे पे, और एक हमेशा मुस्कुराते रहते हैं, स्माइलिंग फेस रहता है, लोगों के बीच रहते हैं। आइए इन्हीं से एक छोटी सी मुलाकात करवाते हैं। हरिराम सैनी जी तीन बार पार्षद रहे, हैट्रिक लगाई, विधायक का चुनाव लड़ा। तो सबसे पहले तो मैं सैनी साहब आपका हांसी की आवाज़ पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। अक्सर हमारे मीडिया की आप रौनक बनते हैं।
सबसे पहले तो आज की आवाज़ के सभी, हांसी की आवाज़ के सभी दर्शकों को मैं अपना नमस्कार करता हूं।
हांसी की आवाज़, हम्म।
और मेरे बड़े भाई राजीव बंसल जी, इनका जिनका मैं बहुत आदर करता हूं, आज उन्होंने मुझे बुलाया है, बुलाया है तो मैं बड़ा खुश हूँ इस बात को जान कर के भाई राजीव बंसल जी जो हांसी के सीनियर पत्रकार हैं और बहुत सुलझे हुए पत्रकार हैं।
सर ये it is up to me sir sir हाँ। हाँ। सर सर ये मैं इत्तेफाक रखता हूँ, आप मुझे इतना सीनियर मानते हैं, लेकिन मैं बड़ा नॉर्मल आदमी हूँ। सर सीधी सी बात करता हूँ, तीन बार पार्षद रहना, हैट्रिक लगाना, जनता के बीच में रहना, ये एक बहुत बड़ी बात है। आप बहुत लोकप्रिय हैं।
ये सभी आप भाइयों का आशीर्वाद है, जनता का आशीर्वाद है और बार बार तीन बार मुझे पार्षद बना करके जनता ने भेजा है और मैं उनकी लड़ाई बखूबी नगर परिषद में लड़ा भी हूँ, पूरे काम करवाए हैं और बड़ा प्यार वार्ड की जनता ने मुझे दिया।
आप विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुके हैं।
हाँ हाँ विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुका हूँ और आगे जो भी कोई चुनाव आएगा तो वो भी लड़ने की तैयारी में हूँ।
हम्म। चुनाव आएगा नहीं, चुनाव आ रहा है और चेयरमैन का सीधा चुनाव आ रहा है। काउंटडाउन शुरू हो गया, हालांकि दूर है समय थोड़ा सा। आप चेयरमैन के चुनाव की कितनी ताल ठोकते हैं और कैसे स्ट्रेटजी बनाएंगे?
देखो राजीव जी, ताल ठोकने वाली बात तो यह है कि मैं ज़्यादा कभी बोलता नहीं हूँ, ना कंट्रावर्सी में फटता हूँ, किसी के बारे में कुछ नहीं बोलता हूँ, लेकिन मैं जो करता हूँ बड़े ढंग से, बड़ी प्लानिंग से करता हूँ और चेयरमैन का इलेक्शन जो आने वाला है बड़ी प्लानिंग से, बढ़िया तरीके से हम लड़ेंगे और अगर जनता ने हमें मौका दिया तो बहुत से इस सोलह वर्षों में बहुत से कार्य ऐसे दिमाग में बैठे हैं जो नहीं हो पाए, किसी भी कार्य प्रोग्राम में नहीं हो पाए, तो वो करने की मंशा है और वो करके दिखाएंगे।
हम्म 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 हाँ, हम्म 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 हाँ,
क्योंकि आप देख रहे हैं कि हांसी नगर परिषद ने विकास करवाए, लेकिन हमारा एक डिपार्टमेंट ऐसा है पब्लिक हेल्थ, करोड़ों रुपए की लागत से रोड बना और फिर पाइपलाइन डालने के लिए उन्होंने उसको पाड़ भगाया, कभी टेलीफोन एक्सचेंज वालों ने उसे पाड़ भगाया।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये इनका आपसी तालमेल नहीं है,
सर इसमें तो इसमें तो जिम्मेवारी आप लोगों की भी है कि भी आप प्रायर परमिशन, आपकी प्रायर परमिशन से वो ऐसा पाड़ उखाड़ देते हैं।
इसमें तालमेल नहीं है, तालमेल की कमी रही है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो नहीं हो पाया और तालमेल की कमी रही, अधिकारियों के तालमेल की कमी रही, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगा।
हम्म ऐसा नहीं।
मैं बड़ा सोलह साल में बहुत कुछ सीखा है और बहुत बढ़िया तरीके से सभी डिपार्टमेंट्स के साथ तालमेल बना करके हम शहर का विकास करवाएंगे।
हम्म हम्म। बीजेपी सिंबल से लड़ेगी, कांग्रेस सिंबल से लड़ेगी, और आपका लड़ने का स्टाइल क्या होगा?
मैं आज़ाद उम्मीदवार लड़ूंगा, आज़ाद उम्मीदवार बिल्कुल बढ़िया मजबूती से लड़ेंगे।
आज़ाद, पूरी स्ट्रेटजी से लड़ेंगे। पिछली योजना में बीजेपी का चेयरमैन रही आदरणीय निर्मला सैनी जी, आप भी हाउस के मेंबर रहे। उससे पिछली योजना में भी एक चेयरमैन रही, उसमें भी हाउस के मेंबर रहे। उससे पिछली योजना में भी एक चेयरमैन रही, उसके भी हाउस के मेंबर रहे। वर्तमान में ग्रांट आने में कोई कसर नहीं रही, तो आपको वर्तमान की चेयरमैन की कार्य प्रणाली कैसी लगती है? शहर का विकास हुआ या कितना हुआ? ये ग्रांट का यूटिलाइजेशन प्रॉपर हुआ या नहीं हुआ?
राजीव जी, मैंने अभी आपको बताया कि अधिकारियों की आपसी तालमेल की वजह से जो पैसा लगा उस पर दूसरे डिपार्टमेंट ने, पब्लिक हेल्थ ने ग्रहण लगा दिया।
हाँ। हम्म, हाँ, हम्म,
सारे रोड जो भी बने हैं, देखो प्रोग्रेस तो रोड बनने से साफ सुथरा शहर हो तो प्रोग्रेस मानी जाती है, लेकिन वो रोड बनवा दिए लेकिन दूसरे डिपार्टमेंट ने पड़वा दिए, इस प्रकार से वो कहीं दिखाई नहीं दे रहा।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
प्रोग्रेस हुई लेकिन वो दिखाई नहीं दे रही एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट की वजह से। इन्होंने आपस में तालमेल नहीं बिठाया और मैं वो तालमेल बिठा करके दिखाऊंगा। अब मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, अब जिन मुद्दों पे चेयरमैन को या एमएलए को करना चाहिए, अब उन मुद्दों की तरफ ध्यान नहीं दिया जाता।
हम्म,
अब मैं आपको बताता हूँ, 246 पोस्टें अभी थोड़े दिन पहले समाचार पत्र में आई थी कि 246 पोस्टें खाली हैं।
अच्छा। हम्म,
246 पोस्टें सफाई कर्मचारियों की खाली हैं, अगर वो भर दी जाएं तो हमारे शहर के युवाओं को 240 युवाओं को रोजगार मिलेगा और वो मन से अपना शहर समझ के काम करेंगे तो सफाई की व्यवस्था बहुत बढ़िया रहेगी।
हम्म, हम्म,
लेकिन कोई नहीं समझता कि 246 पोस्टें खाली हैं, लेकिन उनको भरने की कोई प्रक्रिया आज तक चालू नहीं की।
हम्म। इस चेयरमैन कार्यकाल में आपने चेयरमैन का साथ भी दिया, सहयोगी रहे और काम करवाया। बाय the way ये बीजेपी से लड़ते हैं वर्तमान चेयरमैन, खुदा ना खास्ता इनको सिंबल मिल जाता है और आप इनके विरोधी रहेंगे तो इनकी किन किन बातों का विरोध करेंगे आप और क्या आपके मुद्दे होंगे?
देखो देखो मैं आपको पता है कि मैं कंट्रावर्सी में कभी नहीं पड़ता।
हम्म,
मैं अपना काम करूंगा, मैं अपनी बातें रखूंगा, वो अपनी बातें रखेंगे, मेरे को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपनी बातें रखेंगे।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म,
लेकिन इनके साथ मैंने काम किया है, शहर में प्रोग्रेस में अपना योगदान भी दिया है, योजनाएं बनाने में मैंने इनको सारी बैठ कर के बातें करी हैं, योजनाएं भी बनी हैं अच्छी अच्छी।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन मैं जहाँ दुखी हुआ हूँ वो सिर्फ एक ही कारण है कि तालमेल की कमी रही।
हम्म, हम्म,
कभी पब्लिक हेल्थ ने आकर के पाइपलाइन डाल दी, कभी सीवर लाइन डाल दी, कभी पानी की लाइन डाल दी, कभी स्टॉर्म वाटर के नाले बना दिए।
हम्म, हम्म।
लेकिन तालमेल अगर होता तो पहले वो काम होता, उसके बाद पैसे ये लगते, तो शहर की समस्या कोई नहीं रहती।
बीजेपी का जो भी कैंडिडेट होगा विधायक के आशीर्वाद से आएगा और आप बिना विधायक के आशीर्वाद से लड़ेंगे तो क्या कितना संघर्ष करके उस कैंडिडेट को हराने का काम करें, क्या स्ट्रेटेजी होगी?
मैं आपको बताता हूँ, ये जनता सब जानती है काम करने वाला कौन है।
हम्म, हम्म, अच्छा।
काम करने वाले की अगर कीमत समझेगी जनता तो मुझे हांसी का चेयरमैन बनाएगी और मैं चेयरमैन बनते ही जो मेरे काम मैंने आपको बताए हैं, सबसे पहले तो 246 मेरे वाल्मीकि भाइयों को रोजगार देने का काम करूंगा, जो आज तक किसी ने सोचा भी नहीं।
क्या कभी जातीय समीकरण आड़े हाथ नहीं आते क्या? इतना बड़ा चुनाव है, चेयरमैन का विधायक जैसा होता है, एक लाख जनता है यहाँ की, सत्ताईस वार्ड हैं और सत्ताईस वार्ड में आपको पार्षदों के भी वोट मांगने पड़ेंगे कि भी इस पार्षद को वोट दो, डबल डबल।
देखो मैं आप देखो जातीय समीकरण बिल्कुल 27 के 27 वार्डों में अपना पार्षद अपना नुमाइंदा खड़ा करेंगे और उसके बाद
अच्छा।
हाँ।
बढ़िया टीम बनाएँगे और फिर इलेक्शन, वैसे इलेक्शन नहीं लड़ेंगे राजीव जी, बहुत बढ़िया तरीके से इलेक्शन लड़ेंगे।
अगर बीजेपी आपके अंदर, by the way it is a very hypothetical question कि भी ये काल्पनिक सा है, बीजेपी आपके अंदर विनिंग बिलिटी देखती है कि भी ये निकाल सकता है और बीजेपी आपको सिंबल पे लड़ाना चाहते हैं, तब भी लड़े न, नकारेंगे या?
देखो राजीव जी, वो समय की बात है, राजनीति में सब कुछ संभव है।
अच्छा,
ये बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि राजनीति में सब कुछ संभव है।
क्योंकि बीजेपी में यानी कि पैरासूट से उतार दिए जाते हैं, जो पार्टी में नहीं भी होते हैं वो भी पैरासूट से एट ए टाइम बदल के पैरासूट से उतार दिए जाते हैं, भारी आते जिस।
बीजेपी नहीं, पार्टी तो और भी है, नेशनल पार्टी है, एक बीजेपी बीजेपी पार्टी नहीं है हिंदुस्तान में।
अच्छा अच्छा अच्छा, मैं मैं ले दूं नाम उसका?
हिंदुस्तान में बीजेपी बीजेपी पार्टी नहीं है, पार्टियां कांग्रेस भी है, पार्टियां बहुजन समाज पार्टी भी है, जो राष्ट्रीय लेवल की पार्टियां हैं, तो वो मौके पे थोड़ा देख लिया जाएगा।
कांग्रेस का। अच्छा अच्छा अच्छा,
लेकिन जनता जो है वो अब की बार किसी पार्टी पे ज़्यादा विश्वास नहीं करेगी, वो काम करने वाले व्यक्ति को, व्यक्तित्व को देखेगी कि ये व्यक्ति कैसा रहा है, हमारे शहर की सेवा कर सकता है कि नहीं कर सकता है।
हाँ। मेरे मेरे प्रश्न पे आप आए नहीं। जातीय समीकरण देखा जाता है हर इलेक्शन के अंदर, आप कितना बिलीव करते हैं? आप सर्वजातीय में पॉपुलर है होते हैं ना, आप सैनी समाज से आते हैं।
जातीय, देखो जातीय समीकरण होते हैं, आप बिल्कुल मानते हैं, लेकिन लेकिन मैं सैनी समाज से आता हूँ, लेकिन मैं दोबारा ये बात आपको बताना चाहता हूँ कि जातीय समीकरण तो होते हैं, लेकिन जब जनता ये सोच ले कि हमने शहर का विकास करवाना है तो वो जातीय समीकरणों को भूल जाती है और एक अच्छे इंसान को वोट देने का काम करती है।
बाय द वे मैं तो बड़ा क्रिटिकल एनालिसिस करता हूँ। दो सैनिक खड़े हो जाते हैं, आपका ही मित्र जिसके साथ आपने काम किया है, बीजेपी उसको उतारती है और आप उसके अपोजिट खड़े होते हैं, तो कैसे क्या करेंगे?
बंसल जी, मैं पहले भी ये बता चुका हूँ कि मैं जब इलेक्शन लड़ता हूँ तो कौन सामने है कौन नहीं, मैं ये नहीं देखता, क्योंकि तीन बार इलेक्शन लड़े हैं मैंने पार्षद के, मेरे सामने कौन आया है कौन नहीं, मैंने कभी इस बात इस बारे में कभी सोचा तक नहीं।
उसको नहीं देखते। हाँ, हाँ, अच्छा, इस चेयरमैन को कितने नंबर देते हैं आप?
कोई आए, ये मैदान है, खुला मैदान है।
पिछली योजना बड़ा
देखो मेरे मित्र हैं, नंबर तो इनको ठीक ही है, काम तो काम में कोई कसर नहीं रही, लेकिन जहाँ कमी रही है वो मैंने बताया भी है आपको कि तालमेल नहीं रहा।
ठीक है। अच्छा, आप इनकी सराहना सराहना बहुत करते हैं, कभी इनकी कमी भी बताइए जिसको सुधार लेंगे।
अब फिर मैंने एक बार थोड़ी देर पहले ये बताया था कि राजीव जी मैं कंट्रोवर्सी में कभी पढ़ता नहीं और इसीलिए सबसे मेरा प्यार है।
अच्छा अच्छा, चलो,
कंट्रोवर्सी में आज तक मैं कभी नहीं पढ़ा।
ऐसे यानी कि जो लोकप्रिय हरिराम सैनी जी हैं, जो हैट्रिक बना चुके हैं पार्षद की और विधायक का चुनाव भी लड़ सकते हैं, लड़े हैं जिन्होंने, और कहा कि कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ता, लेकिन इनका कहना है कि गलत काम के लिए टोकते भी हैं और सही काम की सराहना करते हैं। तो सैनी साहब, आप हमारे चैनल पे आए, समय धीरे धीरे अपनी रफ्तार से चल रहा है और मई माह में चेयरमैन के चुनाव होने हैं, पार्षदों के चुनाव भी होने हैं, नई हाउस का गठन होगा। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। मैं तो इतना ही कहूँगा कि चले जाते हैं आपकी महफिल से हम, अगर फिर दिल घबराए तो हमें बुलाइएगा। नमस्कार सैनी साहब। ये थे हरिराम सैनी जी, जिनसे हमने बेबाक बातचीत की चेयरमैन के मुद्दे।